बैद बच्चे लोग पिछले के 3 वीडियो में मैंने आप लोगो बताया था कि हाड़बे सौभवेर क्या होता है और कितने पार्ट से ऌट वैर के पार्ट के पास कितने अब लोग को कि utility software के बाद भी आप लोग को बहुत सारे software के बारे में जानना है जैसे हो गया backup software entertainment software data तो यह सब के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे तो सबसे पहला topic आज का है backup software backup software किसको बोलते हैं तो backup software this software designed to duplicate important data and enable recovery in the event लॉस्ट, गरॉप्टेड और इंफेक्टेड बाई वायरस ऐसे तो आप लोग सब जानते होगे कि बैक अप का मतलब क्या होता है किसी भी चीज का हम लोग एक बैक अप बना के रखते हैं कि अगर वो डाटा मेरे से गलती से डिलीट हो जाए या फिर वो करॉप्ट हो जाए या फिर उसमें वायरस आजाए तो उसे हम लोग डिलीट करके इसके मतलब से दोबारा उसे इंस्टॉल कर सकते हैं और हमारे पास दोबारा ला सकते हैं तो कम्प्यूटर में भी बैक अप सॉफ्वेर का वही काम है वो डाटा को डुब्लिकेट करके रख लेते हैं और अग अगर वो डाटा डिलीट हो जाए या फिर कम्प्यूटर में वायरस आजाए तो हम लोगों को कम्प्यूटर को पूरा फॉर्मिट मारना पड़े तो वो जो बैक अप है वो हम लोग के का आता है नेक्स टॉपिक है वर्ड प्रोशेसिंग सॉब्वेर तो वर्ड प्रोशेस वर्ड प्रोशेसिंग सॉफवेर उसको कहते हैं जिसमें हम लोग कोई भी टेक्स्ट डोक्यूमेंट को बना सकें इडिट कर सकें फॉर्मेट कर सकें इडिट मतलब तो आप लोग जानते हैं अगर कोई गलती है उसे सुधारना और फॉर्मेट मतलब जैसे यह बहुत सारे अलग अलग तरह के डिजाइन से हम लोग जैसे अंडरलाइन करते हैं बोल्ड करते हैं अलग अलग कलर से कोई टेक्स लिखते हैं तो वह सब और बहुत सारे डिजाइन भी होते हैं फॉर्मेट में वह सब आते हैं तो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफवेर में हम लोग कर सकते है कोई भी text document को सुन्दर बनाते हैं उसे edit करते हैं कुछ गलत साही रात उसे दुवारा लिखेंगे ठीक है तो यह सब काम होता है इसका example हो गया word ms word word pad और जैसे wind bird यह सब में यह सब काम होते हैं ठीक है उसके बाद आता है entertainment software entertainment software को amusement software भी कहा हो जाता है amusement मतलब होता है खेल कूद ठीक है यह सब होता है तो entertainment software के मदद से हम लोग computer में games खेल सकते हैं अब computer में पहले से तो games रहते नहीं हैं तो उसमें हम लोग को install करना पड़ता है उसी तरीके से जैसे सारे software का cds होते हैं उसी तरीके से entertainment software के भी cds होता है जिसको install करके हम लोग computer में video games खेलते हैं games खेलते हैं तो उसको entertainment software बोला जाता है next है data based management software this software used to create and manage data data based management software में बहुत सारे data को हम लोग create कर सकते हैं इधर से उधर कर सकते हैं कुछ मतलब data में जो changing करना होता है data means numerical data का बात हो रहा है ठीक है text data का नहीं बात हो रहा है ऐसे तो data कोई भी तरह का data होता है पर इसमें numerical data text data भी आ जाता है पर अगर हम लोग को text document को ही सही करना रहता है तो हम लोग word processing software में करते हैं data based management system हम लोग data को create करते हैं और data को manage करते हैं तो वह सब इसमें होता है उसके बाद है business software business software it is a software DBMS का example अगर हम लोग लें तो इसमें DBMS आएगा DBMS आप लोग को बाद में पढ़ना है इसको data based management software भी आप लोग को पढ़ना है तो वह हम लोग आगे के class में पढ़ोगे आप लोग कि क्या होता है इसमें बहुत सारे worksheets बनाया जाते हैं अलग-अलग तरह के तो उससे DBMS software बोलते हैं अब है business software it is a software or set of computer program used by business users to perform various business functions business software business software क्या होता है businessman के द्वारा huge किये जाते हैं जिससे बहुत सारे business के काम होते है productivity को बढ़ाने का काम फिर अब हम लोग को सारे जितने भी हम लोग के पास जितने employees होते हैं businessman के पास उसके details रखने के लिए तो उसके लिए भी हम लोग को business software help करता है इसको कितने salary दिये जाते हैं उसी साथ से उसमें जैसे payroll payroll एक payroll एक system है business software का जिसमें की हम लोग salary के बारे में उसका details होता है तो जैसे अब टैली टैली तो तुम लोग नाम सुन नहीं होगे तो टैली एक तरह का business software सीखने में मदद क बिलिंग विलिंग सब कुछ होते हैं यह हो गया आप लोग का software अब नेक्स वीडियो में आप लोग को मैं हो सके तो इससे related question बनाने दूंगी नहीं तो इसके आगे के topics जो हैं जैसे इसके आगे आप लोग को ports and cables के बारे पढ़ना है तो ports and cables क्या है तो जैसे यह USB है ना यह तो यह USB के बारे पढ़ना है कौनसे parts को computer कैसे connect होते हैं CPU में तो आगे के topics पे हम यह पढ़ेंगे